हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम उपनिषदों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, हमने वेदों के बारे में पूरा पढ़ लिया है। वेद क्या होते हैं, चारों वेद जो ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, इन सब के बारे में हमने डिटेल से पढ़ लिया है। तो इन सबको आप पहले वाले वीडियोज़ में पढ़िएगा, देखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको और भी नए नए वीडियोज़ इतिहास से संबंधित मिल सकें, आप नई नई इन्फॉर्मेशन इतिहास के बारे में जान सकें। तो देखिएगा उपनिषद क्या हैं। तो उपनिषद हैं, इसमें जो उपनिषद हैं ये वेदों के अंतिम भाग हैं, इसलिए इनको वेदांत भी कहा गया है। और उप का अर्थ होता है समीप, निषद यानी बैठकर। तो जो ऋषियों के पास बैठकर ज्ञान ग्रहण किया गया था वही उपनिषद कहलाया। तो देखिएगा, उपनिषद शब्द की व्युत्पत्ति उप प्लस नि प्लस सद के रूप में मानी गई है। इसका अर्थ है कि जो ज्ञान व्यवधान रहित होकर निकट आए, जो ज्ञान विशिष्ट तथा संपूर्ण हो तथा जो ज्ञान सच्चा हो, वह निश्चित ही उपनिषद कहलाता है। अर्थात वह ज्ञान जो गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया गया हो। उपनिषदों की भाषा संस्कृत है तथा ये गद्य पद्य दोनों में है। इनको वेदांत भी कहा गया है। क्यों? क्योंकि ये वेदों के अंतिम भाग हैं। तो कई बार पूछ लेते हैं वेदांत किसे कहा गया है और क्यों कहा गया है। तो वेदांत उपनिषद को कहा गया है और उपनिषद हैं वे वेदों के अंतिम भाग हैं, इसलिए वेदों को, इसलिए उपनिषदों को वेदांत कहा गया है। उपनिषदों में आत्मा तथा अनात्मा के तत्वों का निरूपण किया गया है, जो वेद के मौलिक रहस्यों का प्रतिपादन करता है। इनमें ज्ञान से संबंधित समस्याओं पर विचार किया गया है। उपनिषद भारत के अनेक दार्शनिक, जिन्हें ऋषि कहा जाता है, के अनेक वर्षों के गंभीर चिंतन मनन का परिणाम है। ठीक है, उपनिषद में वास्तविक वैदिक दर्शन का सार है। मुख्य उपनिषद मुक्तोपनिषद में उपनिषदों की संख्या 108 बताई है, लेकिन मुख्य उपनिषद 12 या 13 ही हैं। प्रत्येक वेद के अपने अपने उपनिषद हैं। तो हमने चारों वेदों के अलग से, जब हमने वेद पढ़े थे उस समय हमने अलग-अलग उपनिषद, अलग-अलग भाग, अलग-अलग उनके उपवेद सब पढ़े थे। तो आप सबके बारे में पहले वाले वीडियोज में देखिएगा। शंकराचार्य ने केवल 10 उपनिषदों पर अपना भाष्य लिखा था। वे ही प्राचीनतम तथा प्रमाणिक माने जाते हैं। इनके नाम इस प्रकार से हैं। तो शंकराचार्य ने जो 10 उपनिषद बताए हैं वो प्रमुख कौन-कौन से देखिएगा। ईस, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, तैत्तिरीय, ऐतरेय, छांदोग्य और बृहदारण्यक। ठीक है, ये 10 उपनिषद हैं जो शंकराचार्य ने अपने भाष्य में बताए हैं।
इन दस उपनिषदों के अलावा कौशितकी, श्वेताश्वतर, मैत्रायणी उपनिषद भी प्राचीन हैं। इनका काल भिन्न भिन्न है। इन्हें तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। तो उपनिषदों का काल भिन्न भिन्न है, इनको तीन भागों में विभाजित किया गया है। वो कौन कौन से देखिएगा। प्रथम वर्ग के उपनिषद ऐतरेय, तैत्तिरीय, बृहदारण्यक, छांदोग्य तथा केन है। इनकी रचना बुद्ध के पूर्व की गई थी। ये ब्राह्मणों के ही अंश हैं। द्वितीय वर्ग के उपनिषद, इस वर्ग में कठ, श्वेताश्वतर, ईश, मुंडक तथा प्रश्न उपनिषद हैं। इनका समय प्रथम वर्ग के बाद किंतु बुद्ध के पूर्व का ही है। इनके स्वतंत्र ग्रंथ मिलते हैं तथा ये अधिकतर पद्य में हैं। तृतीय वर्ग के उपनिषद, इस वर्ग के उपनिषद बुद्ध के बाद के हैं। इनमें मैत्रायणी तथा मांडुक्य के नाम उल्लेखनीय हैं। ठीक है, इन सभी उपनिषदों के अलावा कुछ उपनिषद ऐसे भी हैं जिनका संबंध वेदों की अपेक्षा पुराणों तथा तंत्रों से अधिक है। कुछ में विष्णु तथा शिव को परम देवता माना गया है, जबकि कुछ शाक्तादि संप्रदायों से संबंधित हैं। उपनिषद बहुदेववाद के स्थान पर पर ब्रह्म की प्रतिष्ठा करते हैं। यज्ञ कर्मकांडों तथा पशु बलि की निंदा इनमें मिलती है तथा उनके स्थान पर ज्ञान यज्ञ का प्रतिपादन हुआ है। छांदोग्य उपनिषद एवं में सर्व खल खलविदम ब्रह्म अर्थात ब्रह्म ही सब कुछ है कहकर अद्वैतवाद की प्रतिष्ठा की गई है। तो सर्व खली खलविदम ब्रह्म ये उक्ति कहाँ पे कौन से उपनिषद से ली गई है? छांदोग्य उपनिषद से। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं। सृष्टि का सारभूत तत्व ब्रह्मन तथा व्यक्ति के शरीर का सारभूत तत्व आत्मन है। उपनिषदों में इन दोनों का तादात्म्य स्थापित किया गया है। आत्मा ही ब्रह्मा है, वह है, तुम ही हो आदि कुछ प्रसिद्ध औपनिवेशिक उक्तियां हैं। ब्रह्म तत्त्वम असि, ठीक है। जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य आत्मा या ब्रह्म साक्षात्कार है। इसे प्राप्त करने के माध्यम उपनिषदों में बताया गया है। सांसारिक सुखों को महत्वहीन बताया गया है। उपनिषदों में सर्वत्र सच्चे को खोजने की उत्कंठा दिखाई देती है। उपनिषदों से संबंधित महत्वपूर्ण बातें देखिएगा। उपनिषद हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण श्रुति ग्रंथ हैं। इनमें परमेश्वर, परमात्मा, ब्रह्मा तथा आत्मा के स्वभाव और संबंध का दार्शनिक तथा ज्ञानपूर्वक वर्णन किया गया है।
ब्रह्मा, जीव तथा जगत का ज्ञान प्राप्त करना ही उपनिषदों की मूल शिक्षा है। तो उपनिषदों की मूल शिक्षा क्या है? ब्रह्मा, जीव तथा जगत का ज्ञान प्राप्त करना ही क्या है? उपनिषदों की मूल शिक्षा। उपनिषद समस्त भारतीय दर्शनों के मूल स्रोत हैं, चाहे वो वेदांत हो या फिर सांख्य या जैन बौद्ध धर्म ग्रंथ, ठीक है। उपनिषदों का दारा शिकोह ने फारसी में अनुवाद करवाया था। तो उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसने करवाया? दारा शिकोह ने। ईश्वर एवं आत्मा के संबंधों की बात उपनिषद में की गई है। परम ज्ञान, पराविद्या, सर्वोच्च ज्ञान, सर्वोच्च ज्ञान अर्थात अर्थात इस लोक से बाहर की बात भी की गई है। उपनिषद भारतीय दर्शन का मूल स्रोत है। उपनिषद की रचना एक हजार ईसा पूर्व से तीन सौ ईसा पूर्व के लगभग हुई। शंकराचार्य ने जिन दस उपनिषदों पर अपना भाष्य लिखा है उनको प्रमाणित माना गया है। अकबर के समय अल्लोपनिषद की रचना की गई। तो अल्लोपनि अल्लोपनिषद की रचना कौन से शासक के काल में हुई? अकबर के समय में, ठीक है। अब देखिएगा वेद और उपनिषद। तो कौन से वेद के कौन से उपनिषद है, ये कई बार पूछ लेते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए ये, देखिएगा ध्यान से। ऋग्वेद, ऋग्वेद के उपनिषद है ऐतरेय और कौशितकी। सामवेद, सामवेद के उपनिषद है छांदोग्य केन। यजुर्वेद, यजुर्वेद के उपनिषद हैं, यजुर्वेद के दो भाग हैं, हमने आपको पहले भी बताया, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। तो कृष्ण यजुर्वेद के उपनिषद हैं तैत्तिरीय, कठोपनिषद, श्वेताश्वर और मैत्रायणी। शुक्ल यजुर्वेद के बृहदारण्यक और ईशोपनिषद। अथर्ववेद के अथर्ववेद के उपनिषद है मुंडक, मांडुक्य और प्रश्न। अब देखिएगा श्वेताश्वर उपनिषद, कई बार ये उक्तियां भी पूछ लेते हैं। तो जो ये है आपका श्वेताश्वर, श्वेताश्वर उपनिषद कौन से वेद का है? यजुर्वेद का। तो रुद्र से संबंधित बातें इसमें, इसमें रुद्र के परवर्ती नाम शिव का भी उल्लेख है। तो श्वेताश्वर उपनिषद है, इसमें रुद्र के परवर्ती नाम शिव का उल्लेख है। छांदोग्य उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद है ये कौन से वेद का है? सामवेद का। तथा इसमें कृष्ण विष्णु से ये संबंधित है। आरुणि उद्दालक तथा श्वेत केतु के मध्य संवाद छांदोग्य उपनिषद में हुआ। फिर अगला आता है मुंडक उपनिषद है। मुंडक उपनिषद है अथर्ववेद का। इस वेद में सत्यमेव जयते उक्ति है और यज्ञ की तुलना फूटी हुई नाव से की गई है, ठीक है। फिर अगला आता है आपका कठोपनिषद। कठोपनिषद है ये यजुर्वेद का है तथा इसमें यम नचिकेता संवाद भी है, ठीक है ना। तो ये युक्तियाँ इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि एक न एक युक्ति आपको एग्जाम में पक्की मिलेगी, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिएगा। बृहदारण्यक, बृहदारण्यक उपनिषद, ये उपनिषद अन्य उपनिषदों में सबसे अधिक विशाल है। इसके प्रधान प्रवक्ता महर्षि याज्ञवल्क्य हैं। फिर आता है ईशोपनिषद, इसमें निष्काम कर्म सिद्धांत का प्रथम प्रतिपादन किया गया है। महर्षि याज्ञवल्क्य, महर्षि याज्ञवल्क्य ने विदेह के राजा जनक के दरबार में हुए शास्त्रार्थ में अनेक ब्राह्मणवादी विद्वानों को पराजित किया था। इनकी दो पत्नियां मैत्रेयी और कात्यायनी थी, ठीक है ना। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने उपनिषदों के बारे में पढ़ा है और उपनिषदों का जो मेन जो रोल है वो यही था कि इन्होंने यज्ञों, कर्म, कर्मकांडों आदि सब की बुराई की है और ब्रह्म तथा आत्मा के बारे में जानने की कोशिश की गई है। तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।